आज की वीडियो को टॉपिक होने वाला है हमारे पास एक मिनी टावर रिपार होने के लिए आजा है तो मैं आपको गाइस दिखा देता हूं जो हमारे मिनी टावर है यह वो कुछ इसका मॉडल कुछ इस तरी किसे आप देख सकते हैं देख सकते हैं आप इस तरी के से मोडल है इस चलिए इस चल्दी से खोड़ लेता है खोलने से पहले मैं आपको इसके अंदर प्रॉब्लम देखा देखा रहे हैं कि इसके इंदर प्रॉब्लम क्या रही है मैंने प्लग लगा दिया है और मैं इसकी पावर ओन करता हूं और प्रेंट्स देख सकते हैं और आवाज भी हमारी क्लियर आ रही है बट अब क्या करेंगे हम जैसे इसमें स्वांग प्ले करेंगे अपना अपना लाइज देख सकते हैं आप प्रॉब्लम के आरियस में एकदम से पहले चलता है फिर यह हूं हूं की आवाज आने लगते है तो चलिए इसको ठीक करते हैं और चलिए सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं अच्छा से फिर देखते हैं क्या प्रोब्लम है जैसा कि आप देख सकते हैं हमने अपना टावर जो वह खोली आए अच्छे से तो गैस आप देख सकते हैं इसके अंदर हमारी बीस पचास आइसी वाली एक प्लेट लगी हुई है तो गैस देख सकते हैं लेट तो ठीक है और कोई फॉल्ट भी निजर नहीं आ रहा है बज़ चलिए इसको हम उल्टा कर लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको पलट लिया है बैक साइड से और अब हम अपना मल्टी मेटर लेंगे और हमने अपना जो मल्टी मेटर है वो डीसी 200 वोल्ट पर लगा लिया है और हम चैप करते हैं है जो प्रॉबलम है हमारी वी अध्य हो जाते हैं तो वोल्टेज ड्रॉप होने को लगते है तो अब कर लिदा सिस्टम को अन गड़ें आप देख सकते हैं जिस्टम है और पहले के पिस्टर पे अपनी के वोल्टेज है तो च्क रही है आप देख सकते हैं भटरी बटरी है पहले पहले बेखें सोला प्रेंट उच आ रही है तो कि यह कर देखिए बोल्टेज नहीं दिखा रहा है इसमें पहले दिखा रहा था अब सब्सक्राइब कर ले दिखा रहा था अब सब्सक्राइब केपिस्टर पर हमारा नहीं दिखा रहा जा है वन पॉइंट घट रहा था अ मैं है कि दोनों के इसुल सब्सक्राइब करने हैं कि देखिए यां पर वूल्टेज नहीं दिखार आई है वरेसे से च्राम देखिए यहां पर मतलब voltage आई ने रही है दोनों कैपिस्टर यह हमारे सीरीज में जुड़े होते हैं तो देख सकते हैं आप गाई यहां पर voltage आई ने रही है इसका मतलब यह हमारे डीठर आपको बतादू जेघिस्टर लगे हुए है यह क्यापिस्टर कैरे देखा है और देखा देता हूँ मैं आपको एक बार कैमरे से आप देख सकते हैं आप यह 4700 UF और 25 वोल्ड के लगे हुए हैं आपको दिखने रहा हुआ है देख सकते हैं 25 वोल्ड और 47 UF का कैपिस्टर लगे हुए इसकी जगह मैं यह वाले कैपिस्टर यूज कर रहा हूं 47 UF और 35 वोल्ड का है यह भी आपर चल जाया तो इस चलिए इनको चेंज कर लेते हैं और फिर देखते हैं हमारी प्रॉब्लम जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने दोनों कैपिस्टर अपने चेंज कर लिए हैं और चलि मैं मैं आपने पावर देते हैं और उन गड़ते हैं तो देखिए सिस्टम वावर ऑन लाओ वाओ ऑन हो गया है और चलिए गाई इसमें एक सोंग प्ले करते हैं और चेक करते हैं कि ठीक हुआ है या नहीं है कि चलिए इसका सांट कर लेते हैं तो चलिए पावर ऑफ करते हैं पहले पावर ओन हो गई है हमारे सेट की तो चलिए ब्लूथूथ पहले कर लेते हैं इस चलिए हमारा जो लूथूथ है वह कनेक्ट हो गया है चलिए कोई नॉन कोपिराइट सौंग प्ले कर देते हैं जिसे की वीडियो पर कोपिराइट ना जाए तो चलिए प्ले कर देख सकते हैं जो मारा सौंग में वह प्ले हो गया है और अब अपनी आवाज देख सकते हैं जो मारी प्रॉब्लम हो वह सौल्फ हो चुकी है अब जो मारा सिस्कम में वह भूंग नहीं कर रहा है चलिए मैं आपको आवास सुनाता हूं हुआ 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 है और फेंड्स वीडियो कैसी लग्या आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीजभी वीडियो को लाइक प्लीज एंड शेयर कर दें अगर मेरे चैनल पर नवाए को प्लीज़ को सेश्क्राइब कर दें आपको ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी आज के लिए इतना ही झाल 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 झाल